नमश्कार जरोखा चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं आज हम यहां आपके सामने प्रस्तूत कर रहे हैं 2019 में कक्षा 12 वी की जो परिच्छा हुई है उसमें हिंदी विशय के प्रश्ण पत्र को हम हल करके आपके सामने दख रहे हैं इसके पहले हमने कक्षा 10 वी की हिंदी विशय की परिच्छा के प्रश्ण पत्र को ही इसी तरह हल करके उसका वीडियो आपके सामने प्रस्तूत किया है तो आईए, शुरू करते हैं कक्षा बार्वी का, हिंदी विशय का, इसी साल का जो प्रश्ण पत्र है उसको हल करने का सिल्सिला प्रश्ण पहला है निमलिकित गद्यांश को पढ़ कर पूछे गए प्रश्णों के उत्तर लिखिए जो गद्यांश है, उसे मैं यहां से पढ़ नहीं रहा हूँ, वह इस क्रीड पर आपके सामने आएगा उस पर आधारिक जो प्रश्ण हैं, मैं उनके उत्तर आपको दे रहा हूँ कव गद्यांश को पढ़ कर उचित सीर्षक लिखिए इस गद्यांस का जो उचिस शीरशक होगा वो उत्तर में इस तरह लिखा जाएगा मैंने दिया है न्याय शेत्र का संकट ख आजकल न्याय पालिका पर उंगली क्यों उठाई जा रही है उत्तर है महिलाओं की मर्यादा और उनके दुरविवहार के मामलों में पिछले कुछ समय से ऐसे आच्रण के लिए स्वयम न्याय पालिका पर भी उंगली उठाई जाने लगी है गा प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने उत्तर है छोटे शहरों कस्वों में सरकारी अपसरों की हैसियत बहुत बड़ी होती है और जब भी उन्हें हैसियत वाले लोगों में शामिल होते हैं जिसमें जज भी एक हिस्सा है ऐसे में कुछ जज ऐसा मानने लगते हैं कि वे तमाम सामाजिक मर्यादाओं से उपर हैं अब घा प्रश्न स्क्रीन पर उत्तर जजों को अधिक सतर्क इसलिए रहना चाहिए क्योंकि जिन लोगों पर कानून की रक्षा करने का कानून का पालन करवाने का दायत होता है उन्हें तो इसका आवश्यक रूप से पालन करना चाहिए और किसी भी तरह की कोता ही नहीं होनी चाहिए इसी का इंगा है नियाय पालिका में निचले इस्तर पर अच्छे जज क्यों नहीं मिलते उत्तर है नियाय पालिका में निचले इस्तर पर अच्छे जज नहीं मिलने की वज़ाई यह है कि अच्छी नियायक शिक्षा संस्थानों से पढ़कर जो छात्र निकलते हैं वो नियाय पालिका में नौकरी करना नहीं चाहते क्योंकि उन्हें नियाय पालिका की तुन्ना में बेहतर काम संस्कृति और आर्थिक सुधाएं कार्पोरेट ज्यगत में हासिर होती है और चाहे प्रशन आपके सामने स्क्रीन पर आएगा उत्तर है नेशनल लाइंसिच्यूट और अन्य प्रदशिस अंस्थानों के अनेक अच्छे शात्र इसलिए जज़ बनना नहीं चाहते क्योंकि कार्पोरेट ज्यगत में उन्हें ज्यादा उंदा वेतनमान मिलता है और बह स्कालत के तौर पर प्रेक्टिस करना चाहते हैं इसी का च्छा है जो प्रशन आपके सामने स्क्रीन पर आएगा उत्तर है वियाईपी संस्कृति की धार्णा इस प्रकार सामाजिक अराजक्ता और गैर बराबरी को बढ़ावा देती है कि एक शद्म से धान्त ही बना लिया गया है कि जो आगवी वियाईपी है उसे किसी तरह के नियम कायदों का पालन करने की जरूरत नहीं है अब प्रशन दूसरा दूसरा प्रशन निमलिखित काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रशनों के उत्तर दीए तो जिस काव्यांश को पढ़ना है वो आपके सामने स्क्रीन पर आ रहा है आप उसे स्क्रीन से पढ़िए मैं यहां से उस पर आधारित प्रश्णों के उत्तर दे रहा हूँ इसका का प्रश्ण है यादों को नदी में उठी भवर की तरह क्यों कहा गया है उत्तर है यादों को नदी में उठने वाली भवर की तरह इसलिए कहा गया है क्योंकि जिस तरह से नदी के अंदर से भवर उठती है ठीक उसी तरह से हमारे मन में बसी हुई यादों भी उठा करती है अब इसका जो खाप प्रशन है वो इसक्रीन पर और उसका उत्तर है कभी के पास खुद को कटगरे में खड़ा करने की मजबूरी यह है कि यादें अगर आएंगी तो आपने किये गए कामों और गलतियों का आभास भी हमें कराएंगी यह आभास ही न्याय का कटगरा होता है अब प्रशना आपके सामने स्क्रीन पर उत्तर है यादों को शरीर में धसे कांच जैसा मानने के पीछे यह तर्क हो सकता है कि जिस तरह धसागुआ कांच नजब नहीं आता पर वह शरीर के अंदर पीड़ करता है यादे भी उसी तरह मन में बसी रहती हैं और समय समय पर हमें पीड़ा देती हैं धा आपके सामने इसक्रीन पर और उत्तर है यादों को जानी दुष्मन की तरह मानने का आशिय है यह है कि जिस तरह से जान का दुश्वन हमेशा जान लेने की घात में रहता है उसी तरह यादें भी मनश्री की जान लेवा लेने वाली प्रतीत होती है अब अथवा है अर्थाव एक और काव्यांश है जिस पर आधारित प्रश्णों के उत्तर करने हैं यह काव्यांश भी आपके सामने स्क्रीम पर आएगा और मैं उस पर आधारित प्रश्णों के उत्तर आपको यहां से दूगा इसका जो का है उस प्रुष्ण का मैं पढ़ रहा हूं उसे गुलाब और अलसी सरसों से कवी का क्या आशे है उत्तर है गुलाब और अलसी सरसों से कवी का अभिप्राय शहरी और ग्रामिल लोगों के प्रतीक के तोर पर वह अपनी बाल एह रहा है खा जो प्रश्ण है वो आपके सामने स्क्रीन पर आएगा और उसका उत्तर मैं यहां से दूँगा पढ़े लिखे गुलाब के गाउं में जाकर बसने से जो समस्याएं हैं वे इस प्रकार हैं पहला गाउं में उसकी अगवानी और स्वागत कोई नहीं करता दूसरा वहां उसकी शोभा की प्रशंशा करने वाला कोई नहीं होता तीसरा गाउं को उसका लाब नहीं मिलता इसलिए कोई उसे पसंद भी नहीं करता गा प्रश्ण जो है वह स्क्रीन पर और उसका उत्तर है मूरख किसान को वही चीजें भाती हैं जो फूलने के बाद फल भी देती हैं जैसे हलसी और सरसों की फसलें इसका धहा जो प्रश्ण है वो इसकीन पर और उसका उत्तर है आमीन गुलाब पर ऐसा वक्त कभी ना आए से कभी का तात्पर यह है कि शेहरी लोगों को गाउं जाकर ग्रामिल लोगों के साथ कभी रहना न पड़े ऐसा वक्त ना आए वहां की धूल भरी जिंदगी उसे ना जीना पड़े अपनी शेहरी संस्कृति का दिखावा करने का आउसर उसे ना मिले ऐसा वक्त भी उस पर कभी ना आए यहां पर असल में कभी ने वेंग्यात्मक शेली में अपने विचार रखे हैं और वह एक तरह से ब्याजनिंदा ही कर रहा है अब प्रश्ण पत्र का जो खंडखा वाला हिस्सा है हम उसको शुरू करने जा रहे हैं प्रश्ण तीसरा देखिए निमलिखित मेंसे किसी एक व प्यांग तक सिमर्ति शिक्षा इस पर जो अनुच्षेद है वो इस स्क्रीन पर आएगा फिर इसका खा है कठिन है मित्र की पहचान इस विशे का अनुच्षेद भी आपके सामने इस्क्रीन पर आएगा और तीसरा यह विशेह अनुच्षेद भी आपके सामने इस्क्रीन पर आएगा घा है प्लास्टिक एक पर्यावरन संक्रट और इस पर जो अनुच्षेद लिखा गया है वो से आप स्क्रीन पर पर सकते हैं और अब प्रश्ण चोथा आपके सामने हैं इसमें किसी समाचार पत्र के संपादव को पत्र लिखकर सीमा पर देश की रक्षा करते हुए बलिदान देने वाले भारती सेना के जमानों के शौर्य और वीरता को रिखा करने के लिए कहा गया है तो जो प्रश्ण है उसका एक बनावट होती है बनावट होती है शिल्प होता है लिखने का एक तरीका होता है पैटर्न होता है तो वह आप इस्क्रीन पर पूरा पत्र देख रहे हैं उसे पढ़ सकते हैं मैं उसको यहां से नहीं प्रस्थुत करूँगा और अब हम आते हैं प्रश्न चट्वें प्रश्न हैं नहीं पांचवा नम्लिखत मैंसे किनी चार प्रश्नों के संच्छत उत्तर देना हैं तो जो का प्रश्न है वो इंटेर्ण आपके सामने स्क्रीन पर आएगा मैं उसका उत्तर पढ़ नहें इंटरनेट पर मौजूद हिंदी की दो साहितिक पत्रिकाओं के नाम इस प्रकार हैं पहला रचनकार दूसरा हिंदी साहित अब प्रशन जो है वह समाचार लेखन के संदर्व में ककार का क्या आश्य है तो यह इसका उत्तर जो है वह इस्क्रीन पर आपके सामने आ रहा है इसी का गाह है वयस ओवर क्या है तो इसका उत्तर भी आपके सामने इस्क्रीन पर आएगा अब गहा है समेकित माध्यम किसे कहा जाता है समेकित माध्यम का उत्तर आपके सामने इस्क्रीन पर आ रहा है उसे पढ़िये इंगा है इंटरनेट पत्रिकारिता क्या है उत्तर स्क्रीन पर आपके सामने उपलब्द है और अब प्रश्न छट्वा जंक फूर्ट और स्वास्थ विशय पर एक आलेग लिखे तो इस विशय पर आलेग आपके सामने इस स्क्रीन पर प्रस्तुत है आप उसे पढ़ सकते हैं प्रश्न सात्वा है मत्दान केंद्र पर लगा लोकतंत्र का मिला इस विशय पर एक फीचर तयार कीजिए तो इस विशय का फीचर तयार किया गया है और वो आपके लिए इस स्क्रीन पर रहा है अब प्रश्ण पत्र का तीसरा खंड यह खंड गा शुरू होता है इसमें प्रश्ण आठ्वा है निम्न लिखित काव्यांश को पढ़कर पूछेगे प्रश्णों के उत्तर दीजिए अब काव्यांश जो है वो आपके सामने स्क्रीन पर आ और उसके प्रश्ण मैं यहां पढ़ूंगा उत्तर आप इस्क्रीन पर देखेंगे तुलसी दास ने अपने समय की किनकिन समस्याओं को उठाया है तो इसका उत्तर इस्क्रीन पर वोजूद है आप पढ़ सकते हैं फिर खा है कि तुलसी किस से क्रपा की उम्मीद कर रहे हैं और क्यों इसका उत्तर भी स्क्रीन पर हमने प्रस्तुत किया है आप उसको पढ़ लीजिए गाहे दरिजिता की तुलना रावन से की गई है और उससे बचाव का उपाय क्या है तो इसका उत्तर भी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं और अथ्वागर के एक और काव्यांश है जो आपकी परिक्षा में आया था तो वह काव्यांश भी जो है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मैं यहां से उनके प्रश्णों के बारे में आप से बात करूंगा इसका जो का प्रश्ण है वह है भाषा की सहुलियत से भाषा को सहुलियत से बरतने में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और इसका उत्तर इस स्क्रीन पर आपके साथ है खाहे बात की चूड़ी मर गई से कवी का क्या तात पड़े है इस प्रश्ण का उत्तर भी इस स्क्रीन पर आपके सामने हैं आप उसे पढ़ सकते हैं गाहे भाषा प्रयोग के संदर्व में इन पंक्तियों का आशय स्पस्ट कीजिए पंक्तियां हैं पर अंदर से ना तो उसमें कसाव था ना ताकर तो इसका उत्तर में बताता हूं भाषा प्रयोग के संदर्व में इन पंक्तियों का आशय यह है कि बाहर से कविता कविता जैसी ही लगने लगी पर उसकी आंत्रिक्ता में कोई कसावट न रही कविता शक्ति ही न हो गई आप प्रश्ण नौमा और नौमा है निम्लिखित क काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्णों के उत्तर दीजिए तो काव्यांश जो है वो आपके सामने फिराग गोरवपुरी की रुबाई है वह रस्तुत है और उसके प्रश्ण में यहां से बता रहा हूं प्रश्ण है पहला का जो आपके सामने स्क्रीम पर काव्याश के सिल्प सौंदर एक चुराए लिए जाती हैं वे मेरी आखें आखें चुरा ले जाना मुहावरे का प्रयोग हुआ है इसमें मानुवी करण अलंकार है दूसरा हौले हौले जाती मुझे बीच निजमाया से अनुपरास अलंकार है इसमें तीसरा है प्रकृति का मनुवारी चित्रम हुआ है और चौथा इसमें शांतरस है खा प्रश्ण आपके सामने स्क्रीन पर और उत्तर है काव्यांस का भाव सोंदर इस तरह होगा कभी ने बगलों के बहाने प्रकृति के मनोहारी स्वरूप का वर्णिन किया है आसमान पर सामले रंके बादल चाय हुए है उसमें मानों सन्या का तेजो मै सफेद शरीर बनकर ये बगले उड़ रहे हैं इसका एक अथवा है और वो काव्यांस स्क्रीन पर आपके सामने आएगा और इस काव्यांस का जो प्रश्ण है वो भी स्क्रीन पर आएगा उत्तर में यहां से बताऊंगा और स्क्रीन पर भी आप उसको देख पाएगे इस काव्यांस का भावसो बंधन के त्योहार पर सबेरे से ही आनन्द और मिठास का वातावरण बन जाता है जलकी फोहारें बरस रही होती हैं आकाश में हलकी घटाएं च्छाई रहती हैं और राखी के धागे भी बिजली की तरह चवक रहे होते हैं खा प्रश्ण है इसका ताव्यांस के शिल्प सोंदय पर प्रकाश डाईए अब इसका उत्तर जो है वह आप स्क्रीन पर देख सकते हैं प्रश्ण दस्वा है निम्लिखित मैंसे किनी दो प्रश्णों के उत्तर दीजिए का प्रश्ण जो है वो इसक्रीन पर आपके सामने उत्तर मैं दे रहा हूं दिन ढहले पर कवी के पद्व शिथिल होने और उर्मे विभलता का अनुवा होने के जो कारण है वो इस प्रकार है कि उनसे मिलने के लिए कोई व्याकुल हो ऐसा कोई प्रीजन है ही नहीं तब एक इसके लिए शीघृता करें बस यही प्रश्ण के मन को उदास कर देता है और तन की गती भी कमजोर पड़ जाती है अब इसका घा है सहर्ष स्विकारा है कविता में कभी संबोध्य अर्था तुम को भूल जाने का दंड क्यों मांग रहा है इसका उत्तर इस प्रेन स्क्रीन पर आपके सामने गाहे जो प्रश्ण वो इसक्रीन पर आएगा उत्तर है उशा कविता में भोर के नभी की तुलना शंक से की गई है क्योंकि वह शंक की तरह नीला और घुमावदार आकृति से युक्त होता है अब घा प्रश्ण आपके सामने स्क्रीन पर उत्तर है छोटा मेरा खेत कविता में कवी ने रसके अख्षय पात्रों से रचनाकर्म की इन विश्यस्ताओं का संकेत किया है कि रचनाकर्म आनंद का श्रजन करता है ऐसा आनंद जो कभी समाप्त नहीं होता अनंद काल तक वह आनंद बना रहता है और अब प्रश्ण ग्यार्वा नेमलिकेद गद्यांस को पढ़कर पूछे गए प्रश्णों के उत्तर दीजिए गद्यांस आपके सामने स्क्रीन पर आ रहा है मैं उस पर आधारित प्रश्णों के उत्तर दूंगा तो इसका जो पहला प्रश्ण है यानि का वो आपके सामने स्क्रीन पर है और इसका उत्तर है बवाई के लिए किसान पहले भूमी को हल चलाकर भुरभुरा बनाते हैं फिर उसमें अच्छा वाला बीज बोते हैं तब धरती उस बीज की मात्रा से कई गुना फसल उन्हें वापस लोटाती है इसी का जो खाप प्रश्ण है वो आपके सामने स्क्रीन पर है और उसका उत्तर मैं आपको यहां से दे रहा हूँ त्याग की महत्ता को जीजी ने इस तरह बताया कि समाज के लिए यह इसलिए जरूरी है क्योंकि त्याग की भावना से ही हमें अपने हिस्से का लाव और सुप मिलता है एक का देना ही दूसरे का पावना है अब गाप प्रश्ण आपके सामने है स्क्रीन पर उत्तर है यथा प्रजा तथा राजा से जीजी का अर्थ है ताज पर यह था कि समाज जैसा करता है उसका प्रभावर राजा यानि शाषन पर भी पढ़ता है वह भी वैसा ही सत्कर्म करने के लिए प्रेरित होता है इसका आथ्वा है और उसका गध्यांश आपके सामने स्क्रीन पर है उस पर आधारिक प्रश्ण जो उत्तर में दूंगा पहला प्रश्ण जो का है वो भी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं और उत्तर है भारती कस्टम अधिकारी ने मगर हमारा वतन धाका है ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि भारत विभाजन से पहले वह धाका में रहा करता था अब खा का जो प्रश्ण है वो इस तरह है कस्तम अधिकारी ने सफिया के साथ किन इसमृतियों को साजहा किया तो जो इसमृतियां है उनका उत्तर इ आप उसे पढ़ सकते हैं अब प्रश्ण बार्वें पढाते हैं और बारवां प्रश्ण है निमलिखित प्रश्णों के उत्तर दीजिए प्रश्ट में पढ़ रहा हूं पहलवान की धोलग कहानी पारंपरिक रूप से लोगप्री रहे कुष्टी जैसे खेलों के प्रती नई पीड़ी की सोच में आए परिवर्तनों को भी दर्ज करती है टिपड़ी कीजिए इसका उत्तर स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं और मैं यहां से बता भी रहा हूं कि हमारे यहां कुछ पारंपरिक खेल भारत के रहे हैं उनमें से कुष्टी एक है पर समय बदलता है पीड़ियां बदलती है और उसके साथ साथ सोच बदलती है हम पास्चाच देशों के अपना लिया लेकिन खेल तो सब अच्छे हैं परंतु हमें अपने देश के जो पारपरिक खेल हैं उनको हमेशा जीवित बनाए रखने के लिए कोशिशें करते रहना चाहिए और अब प्रस्तुत है किसी का खा डाक्टर आमबेटकर ने शाब्दिक अर्थ में असंबव हो मानने पर बल क्यों दिया है तो इसका उत्तर आपके लिए आपके सामने स्क्रीन पर अब गाहे मेंधक मंडली से लेखक का क्या अतात पर है वह उन पर पानी डालने को क्यों वेर्थ मानता था यह डाक्टर धमी भारती के काले मेगा पानी दे से लिया गया प्रश्ण है और इसका उत्तर यह है कि गाहों के कम उम्र के लड़के जब इसी तरह कम कपड़े पहने हुए या नंगे हो करके कीचल कांदों में डूब कर पूरे गाहों में घूमते थे और लोगों से पानी म काहा करते थे और ऐसे लोगों के ऊपर लोग अपने घरों का बचाया हुआ वह कीमती पानी जो पानी की उपलब्धता ना होने के कारण परिशानी से जमा किया गया है वो डालते थे तो लेखा का विचार था कि यह तो पानी की बरबादी है इसलिए वह से उचित नहीं मान सब्सक्राइब अगला प्रश्न है घा आपके सामने स्क्रीन पर और इसका उत्तर है यहां मुझे व्यात होता है कि बाजार की सार्थ बाजार को सार्थक्ता भी वही मनुष्य देता है जो जानता है कि वह बाजार से क्या चाहता है और अब तेरवा प्रश्न है जूज के ल गेकर से किन गुणों और जीवन मूल्यों को ग्रहन किया क्या आज भी उनकी प्रासंगित्ता है तो इसका उत्तर आपके सामने स्क्रीन पर इसका अथवा भी है और उसमें पूछा गया है एन फ्रेंग की डाइरी विश्व की सरवाधिक पढ़ी गई पुस्तकों में से एक है कि इसके कारण क्या है तो एन फ्रेंग की डाइरी को सबसे ज़्यादा पढ़े जाने के जो कारण है वो उनका उत्तर आपके सामने स्क्रीन पर और अब आखरी प्रश्ण चवदुबा निम्लिकित में से किनी दो प्रश्णों के उत्तर लिखिए तो इसका प्रश्ण मैं पढ़ रहा हूं उत्तर आपके सामने स्क्रीन पर आएगा हमारे पूर्वजों ने 5000 साल पहले किस प्रकार विश्व को ब्यवस्थित जीवन जीने का तरीका सिखाया था अतीत के खंडहर पाठ के आधार पर सोदाहरण उत्तर दीजिए तो इसका उत्तर इस्क्रीन पर आपके सामने अब आते हैं खाप्रश्ण पर और खाप्रश्ण है यशोधर बाबु ने किशंदा से किन जीवन मूल्यों को पाया था क्या आप भी उन्हें अपनाना चाहेंगे क्यों इसका उत्तर आपके सामने स्क्रीन पर है और अब गाप्रश्ण जो है वो मैं पढ़ रहा हूं जूज पाठ के लेखक के पिता अपने बेटी की पढ़ाई के विरुद्ध क्यों थे शिक्षा के प्रती अपनाया गया उनका यह रवय्य वर्तमान संदर्वों में त्याज क्यों है तो इसका उत्तर भी आपके सामने स्क्रीन पर आ रहा है इसे वहां विस्तार से पढ़ा जा सकता है आप पढ़ सकते हैं तो यह था कक्षा बार्मी का हिंदी विशय का 2019 की परिक्षा में पूछा गया प्रश्णुपत हमने उसे यहां हल किया है उसके आदर शुक्तर तयार किये हैं जो आपके लिए बहुत उपयोगी होंगे आप इनके जरिये अपना आकलन कर सकते हैं कि आपको कितने अंक मिलने वाले हैं और जो बच्चे अगले साल की तरह काम करेगा हमने दस्मीक अक्षा का प्रश्णुपत्र भी इसी तरह हल करके और उसका वीडियो बना रखा है और उसे आप देख सकते हैं तो रप्या इसे शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद